डैरिल घायल जुडिथ को गोद में उठाए हुए था। वो उसे लेकर दौड़कर हॉस्पिटल के अंदर आ जाता है। डैरिल हेल्प के लिए भी चिल्ला रहा था। डैरिल जुडिथ को स्ट्रेचर के ऊपर लिटा देता है और खुद बेहोश होकर नीचे गिर जाता है। वॉकर्स हॉस्पिटल को चारों ओर से घेर लेते हैं। जुडिथ की आँख खुलती है। वो वॉकर्स को अंदर आता हुआ देखती है और तुरंत ही उठकर किसी तरह से हॉस्पिटल के दरवाजे को बंद कर देती है। जुडिथ उसके बाद तुरंत ही डैरिल के पास बेहोश होकर गिर जाती है। हॉस्पिटल के बाहर डैरिल के सभी साथी वॉकर्स का सामना कर रहे थे। ल्यूक और जूल जॉम्बीज के हॉर्ड में शामिल थे। वो कॉमनवेल्थ का गेट खुलते ही अपने साथियों से आ मिले थे। जूल्स को बहुत सारे वॉकर्स घेर लेते हैं और बहुत ही बुरी तरह से बाइट करने लग जाते हैं। ल्यूक ये देखकर बहुत तेज़ी से चिल्लाने लग जाता है। वॉकर्स ल्यूक के पैरों को भी बाइट कर लेते हैं। कोनी और उसके साथी ल्यूक को उठा लेते हैं और वॉकर्स का सामना करते हुए हॉस्पिटल की ओर बढ़ जाते हैं। अगले सीन में डैरिल को दिखाया जाता है। उसकी बेहोशी टूट जाती है। कैरोल उसके सामने मौजूद थी। कैरोल डैरिल को उठने से मना करती है, लेकिन डैरिल को जुडिथ की चिंता थी। वो तुरंत ही उठकर खड़ा हो जाता है और जुडिथ के पास जाकर उसे देखता है। डैरिल को रियलाइज़ होता है कि जुडिथ को बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो चुकी थी और उसे तुरंत ही ब्लड चढ़ाने की ज़रूरत थी। डैरिल कैरोल को बताता है कि वो यूनिवर्सल डोनर है और वो कैरोल से जुडिथ को अपना ब्लड चढ़ाने के लिए कहता है। कैरोल डैरिल को बताती है कि हॉस्पिटल स्टाफ और मेडिसिन को पामेला ने स्टेट में शिफ्ट करवा दिया है। उसी रूम के दूसरी तरफ़ युमिको, मेघना, कोनी और कैली घायल ल्यूक के पास मौजूद थे। ल्यूक के पैर को काट दिया गया था और उसे बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो चुकी थी। ल्यूक एक्सेसिव ब्लीडिंग होने के कारण मर जाता है। मेघना उसके हेड में स्टेप करके उसे रीएनिमेट होने से बचा लेती है। कैरोल डेरिल के ब्लड को जुडिथ की वेन से कनेक्ट कर देती है। वॉकर्स हॉस्पिटल में घुसकर आ जाते हैं। कैरोल, युमिको, केली, कोनी और मैग्ना उनका सामना करने चले जाते हैं। इधर प्रिंसेस और मैक्स दोनों ही मर्सर को प्रिजन से आज़ाद करवा देते हैं। प्रिंसेस और मर्सर एक दूसरे को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। अगले सीन में मैगी और नीगन को दिखाया जाता है। मैगी पामेला का सामना करने के लिए अपनी गन को तैयार कर रही थी। नीगन चाहता था कि वो और मैगी दोनों मिलकर पामेला को मार डालें। नीगन इसके लिए एक बार फिर से मैगी को तैयार करने की कोशिश करता है। नीगन मैगी के सामने कन्फेस करता है कि वो समझ सकता है कि मैगी ने ग्लैन को अपने सामने मरता हुआ देखा था, तब उसे कैसा महसूस हुआ होगा। मैगी की आँखों में ये सुनकर आँसू आ जाते हैं। एजैकिल और मर्सर लड़ाई के लिए वेपन्स को तैयार कर रहे थे। तभी उन लोगों को वॉकर्स का एक हॉर्ड प्रिजन के बाजू से गुजरता हुआ दिखाई देता है। लीडिया और एरन उस हॉर्ड में से निकलकर उन लोगों को ज्वाइन कर लेते हैं। एरन लीडिया को मेडिकल एड के लिए ले जाना चाहता था। वो इस बारे में जैकल को इन्फॉर्म कर देता है। रोशिता यूजीन और गैब्रियल के साथ चाइल्ड नर्सरी की ओर चली गई थी। चाइल्ड नर्सरी को चारों ओर से वॉकर्स ने घेर लिया था। रोशिता को कोको की चिंता होने लग जाती है और वो वॉकर्स को देखकर बहुत बुरी तरह से घबरा जाती है। रोशिता बच्चों के रूम में चली जाती है। उसे वहाँ पर कोको सही सलामत मिल जाती है। गैब्रियल और यूजीन को और भी दो बच्चे वहाँ पर मिल जाते हैं। वो सभी लोग उन बच्चों को अपने से अच्छी तरह से बांध लेते हैं और तुरंत ही बाहर खड़ी हुई एक एम्बुलेंस में आ जाते हैं। इधर जुडिथ को होश आ जाता है। जुडिथ अभी भी थोड़ी थोड़ी बेहोशी की हालत में ही थी। जुडिथ अपने आप को ब्लड चढ़ता हुआ देखती है और वो डेरिल के सामने एडमिट करती है कि वो इस तरह से नहीं मर सकती, क्योंकि मिशॉन रिक को खोजने के लिए गई हुई है और वो चाहती है कि वो उसका पूरा परिवार एक बार फिर से साथ हो जाए। डेरिल को मिशॉन के बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी। वो जुडिथ के मुंह से ये सुनकर हैरान हो जाता है। जुडिथ एक बार फिर से बेहोश हो जाती है। कैरोल तभी वहां पर पहुंच जाती है। रोशिता कैरोल को हॉस्पिटल में कांटेक्ट करके उसे इन्फॉर्म करती है कि हॉस्पिटल को चारों ओर से वॉकर्स ने घेर लिया है। डेरिल जुडिथ की वेन से ब्लड के ट्यूब को निकाल देता है। डेरिल जुडिथ को उसी रूम में अच्छे से लॉक कर देता है और कैरोल के साथ वॉकर्स का सामना करने के लिए हॉस्पिटल के मेन एंट्रेंस पर चला जाता है। युमिको अपने साथियों के साथ वॉकर्स का सामना कर रही थी। वो सभी लोग मिलकर हॉस्पिटल के एंट्रेंस के डोर को बंद कर देते हैं। एक वॉकर पत्थर लेकर हॉस्पिटल के एंट्रेंस के दरवाजे को तोड़ देता है। सभी वॉकर्स हॉस्पिटल के अंदर घुस जाते हैं। डेरिल जुडिथ को स्ट्रेचर के साथ लेकर अपने साथियों के साथ हॉस्पिटल की दूसरी तरफ से निकलने लग जाता है और बहुत सारे वॉकर्स उन्हें चारों ओर से घेर लेते हैं। इधर रोशिता, यूजीन और गैब्रियल बच्चों को अपने से बांध लेते हैं और पास ही मौजूद बिल्डिंग की ओर मूव करने लग जाते हैं। यूजीन और गैब्रियल किसी तरह से वॉकर्स का सामना करते हुए बिल्डिंग के पाइप से ऊपर की ओर चढ़ जाते हैं। रोशिता भी उन लोगों के पीछे पाइप से ऊपर चढ़ने की कोशिश करती है, लेकिन वो कोको के साथ वॉकर्स के बीच में गिर जाती है। यूजीन और गैब्रियल रोशिता को इस तरह से गिरता हुआ देखकर बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं। रोशिता तभी वॉकर्स का सामना करते हुए एक बार फिर से उठकर खड़ी हो जाती है और वो वॉकर्स का सामना करते हुए एक गाड़ी के ऊपर चढ़ जाती है। रोशिता गैब्रियल और यूजीन के कहने पर उस गाड़ी के ऊपर से ही पाइप के ऊपर जंप लगाती है और पाइप से चढ़कर तुरंत ही बिल्डिंग के अंदर चली जाती है। इधर मर्सर बाइनाकुलर से एस्टेट के गेट पर इकट्ठे हुए कॉमनवेल्थ के लोअर लेवल के लोगों को देखता है। वो सभी लोग एस्टेट के दरवाजे को खोलने की रिक्वेस्ट कर रहे थे। मर्सर उन सभी को बचाना चाहता था। मर्सर का साथ देने वाले ट्रूपर्स आकर उसे बताते हैं कि पीछे का रास्ता अब पूरी तरह से क्लियर हो चुका है और वो लोग घायलों का इलाज कराने के लिए अब टॉमी के पास इजीली पहुंच सकते हैं। डैरिल जुडिथ को टॉमी को दिखाता है। टॉमी जुडिथ की कंडीशन को देखते हुए उसका तुरंत ही ऑपरेशन करने का अरेंजमेंट कर देता है। लीडिया को भी मेडिकल एड मिल जाती है। लीडिया को जूल्स और ल्यूक की दर्दनाक मौत के बारे में पता चल चुका था। वो एलाइसा और जेरी के लिए चिंता करने लग जाती है। मैगी तभी नीगन को खोजती हुई वहां पर आ जाती है। उसे नीगन मशीन गन लेकर स्टेयर से ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है। नीगन मैगी को खतरे में नहीं डालना चाहता था, लेकिन मैगी पहले तो उसे अवॉइड कर देती है, फिर तुरंत ही उसे अपने साथ चलने के लिए कहती है। मैक्स और यूजीन एक कमरे में एक साथ थे। मैक्स सो रही थी। वहीं पर रोशिता कोको के साथ फायरप्लेस के पास बैठी हुई थी। यूजीन रोशिता के पास जाता है। रोशिता यूजीन को अपने पास मौजूद देखकर उसे बताती है कि उसे शोल्डर के पास वॉकर्स ने बाइट कर लिया है। रोशिता की इस बात को सुनकर यूजीन दुखी हो जाता है। रोशिता यूजीन को कोको का ध्यान रखने के लिए कहती है। इधर डैरिल और कैरोल जुडिथ के साथ थे। जुडिथ को होश आ जाता है। डैरिल जुडिथ से मिशॉन के बारे में बात करता है और उसे पूछता है कि उसने उसे पहले इस बारे में क्यों नहीं बताया था। जुडिथ डैरिल को बताती है कि वो डरती थी कि डैरिल भी उसे छोड़कर रिक की खोज में चला जाएगा। इधर मर्सर एस्टेट के गेट पर नजर रखे हुए था। वो देखता है कि कुछ लोग एस्टेट के गेट को पार करने की कोशिश करते हुए ट्रूपर्स के हाथों मारे जा रहे थे। मर्सर ये देखकर डैरिल और उसके साथियों को पीछे के रास्ते से कॉमनवेल्थ को छोड़कर अलेक्जेंड्रिया जाने के लिए कहता है। मर्सर खुद एस्टेट के ट्रूपर्स का सामना करने के लिए तैयार हो जाता है। इजैकल और वहाँ मौजूद सभी लोग मर्सर की लड़ाई में उसका साथ देना चाहते थे। वो सभी अलेक्जेंड्रिया जाने से मना कर देते हैं और मर्सर के ग्रुप में शामिल हो जाते हैं। एस्टेट के गेट के अंदर पामेला वाइकर्स और अपने ट्रूपर के साथ मौजूद थी। बाहर लोग पामेला से गेट को खोलने के लिए कह रहे थे। मैगी ने दूर से पामेला को अपने निशाने पर ले लिया था। नीगन भी बायनाकुलर से पामेला के ऊपर नजर रखे हुए था। तभी मर्सर अपने सभी साथियों के साथ पामेला के पास पहुंच जाता है। वाइकर्स पहले तो उसे निशाने पर ले लेती है, लेकिन फिर वो मर्सर के साथियों को देखकर अपनी गन को डाउन कर देती है। वॉकर्स एस्टेट के गेट के काफी पास पहुंच चुके थे। गेट के बाहर मौजूद लोग घबराकर बहुत ही बुरी तरह से चिल्लाने लगे थे। पामेला बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है और वो ट्रूपर्स को उन सभी लोगों को शूट करने के ऑर्डर्स दे देती है। डैरिल पामेला को इस तरह से देखता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि उसने कॉमनवेल्थ को अपने पुराने दिनों के हिसाब से बनाया था। डैरिल पामेला को कहता है कि अब उसका एक ही दुश्मन होना चाहिए था और वो वॉकर्स नहीं थे। वाइकर्स डैरिल की इस बात से सहमत हो जाती है और वो अपनी गन को डाउन करके मर्सर का साथ देती है। गैब्रियल एस्टेट के गेट को खोल देता है। एस्टेट के बाहर मौजूद लोअर लेवल के लोग अंदर आ जाते हैं। वॉकर्स के आने से पहले ही एस्टेट के गेट को बंद कर दिया जाता है। जेरी और एलाइजा वॉकर्स के उस झुंड में शामिल थे। वो लोग भी एस्टेट के लोअर लेवल के लोगों के बीच से होते हुए अपने ग्रुप से आकर मिल जाते हैं। पामेला वॉकर्स के बीच में मौजूद लेंस को देखती है। उसे देखकर वो बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है और वो उसके पास गेट के बहुत ज्यादा नजदीक पहुंच जाती है। लेंस पामेला को अपने कब्जे में लेने लग जाता है। तभी मैगी गोली चलाकर लेंस को खत्म कर देती है। पामेला को अरेस्ट कर लिया जाता है। मर्सर वॉकर से निपटने के लिए एक प्लान बनाता है। वो टाउन के एक एरिया को सिलेक्ट कर लेता है और बहुत ही लाउड music बजाकर वॉकर्स को उस डायरेक्शन की ओर मूव करवाने लग जाता है। मर्सर के ऑर्डर पर उसके सभी ट्रूपर्स वहाँ मौजूद सीवर्स के अंदर ऑयल ड्रॉप कर देते हैं और वो लोग जगह जगह ऑयल टैंक्स रखकर उसे डायनामाइट से फिक्स कर देते हैं। वॉकर्स के उस प्लेस के पास पहुंचते ही वो सभी लोग डायनामाइट को ऑन कर देते हैं। वहाँ पर एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन होता है और वहाँ मौजूद सभी वॉकर्स मारे जाते हैं। पामेला को अरेस्ट कर लिया जाता है। उसे जेल में बंद कर दिया जाता है। कैरोल और डेरिल उससे मिलने के लिए जाते हैं। प्रिजन में पामेला को कैरोल बताती है कि उसे जीवित ही रखा जाएगा, लेकिन वो अब कैद में ही रहेगी। ये सब कुछ होने के बाद मैगी और नीगन आपस में बात करते हैं। मैगी नीगन को बताती है कि ग्लैन बहुत ही प्यारा था और ग्लैन के जाने के बाद वो किसी और को इस तरह से प्यार नहीं कर पाई जिस तरह से वो ग्लैन को प्यार किया करती थी। मैगी नीगन को बताती है कि वो ग्लैन के मरने को अभी तक नहीं भूल पाई है और इसीलिए वो नीगन को माफ़ नहीं कर पाई है। नीगन मैगी की कही हुई बातों को समझ जाता है और वो कॉमनवेल्थ को छोड़कर हमेशा के लिए वहाँ से चला जाता है। डैरिल खिड़की से नीगन को जाता हुआ देखता है। कॉमनवेल्थ में पार्टी शुरू हो चुकी थी। ल्यूक के सभी दोस्त उसे याद करके उसकी याद में टोस्ट करते हैं। यूमिको और मेघना एक बार फिर से मिल जाते हैं और अपनी आगे की जर्नी को शुरू करने का वादा करते हैं। उसी वक्त रोशिता गैब्रियल को अपने वॉकर के बाइट के बारे में इन्फॉर्म कर देती है। रोशिता को मैगी और गैब्रियल ऊपर ले जाते हैं। रोशिता यूजीन से बात करती है। गैब्रियल उसके लिए लास्ट प्रेयर पढ़ता है। रोशिता कोको को प्यार करती है और इसके बाद रोशिता मर जाती है। एपिसोड में इसके बाद एक साल बाद का समय दिखाया जाता है, जहाँ पर बहुत ही ब्यूटीफुल मेमोरियल बना हुआ था, जिसमें रोशिता के साथ लड़ाई में खोए हुए लोगों का नाम लिखा हुआ था। यूजीन उसकी ग्रेव पर फूल चढ़ाता है। यूजीन इसके बाद मैक्स के पास पहुँचता है। मैक्स और यूजीन को एक बेटी हो चुकी थी और यूजीन ने उसका नाम रोजी रखा था। लीडिया और एलाइसा अब दोनों एक साथ थे और वो दोनों मैसेंजर का काम कर रहे थे। लीडिया बताती है कि अलेक्जेंड्रिया अब बहुत ही अच्छी स्थिति में पहुँच चुका है और उसे कॉमनवेल्थ का पूरा सपोर्ट मिला हुआ है। डेरिल भी अपनी एक ट्रिप से लौटकर कॉमनवेल्थ पहुँच चुका था। उसका कोनी से सामना होता है। डेरिल कोनी को बातों के दौरान बताता है कि वो अगली ट्रिप के लिए जल्दी ही रवाना होने वाला था। कैरोल ने लेंस की ड्यूटी को अपना लिया था और वो कॉमनवेल्थ का ध्यान रख रही थी। लीडिया जुडिथ को नीगन का दिया हुआ गिफ्ट देती है। जुडिथ देखती है कि नीगन ने उसे कंपास लौटा दिया था। नीगन चाहता था कि वो कंपास जुडिथ को फ्यूचर में गाइड करे। मर्सर और इजेकिल दोनों ही मिलकर कॉमनवेल्थ को अच्छे से चला रहे थे। इजेकिल वहाँ का गवर्नर था और मर्सर लेफ्टिनेंट गवर्नर बन चुका था। कैरोल डेरिल को लेकर एक स्ट्रीम के किनारे चली जाती है। कैरोल डेरिल को बताती है कि वो उसका बहुत ही अच्छा दोस्त है और वो उसे बहुत ज़्यादा प्यार करती है। डेरिल भी कैरोल को हक करता है और उसे अपने आगे की जर्नी के बारे में बताता है। डेरिल जाने से पहले एक बार जुडिथ के पास जाता है और उससे प्रॉमिस करता है कि वो उसके पेरेंट्स को ढूंढ कर रहेगा। डेरिल इसके बाद अपनी मोटरसाइकिल को लेकर अपनी आगे की जर्नी के लिए निकल जाता है। अगले सीन में एक कैंप फायर को दिखाया जाता है। रिक और मिशॉन दोनों ही एक दूसरे को लेटर लिख रहे थे। मिशॉन बहुत ही प्यार से रिक के पुराने जूतों को और एक स्मार्टफ़ोन को देख रही थी। उस स्मार्टफ़ोन के ऊपर जुडिथ और मिशॉन की पिक्चर एनग्रेव की गई थी। इसके बाद रिक को दिखाया जाता है। रिक उस लेटर को एक बॉटल के अंदर बंद करके उसे समुद्र के अंदर डाल देता है। रिक के पास वही मोबाइल और वही बोट मौजूद थे, यानी कि एक पास्ट की घटना दिखाई जा रही थी। रिक उन सभी चीज़ों को एक बैग के अंदर डाल देता है। रिक ने एक सिविक रिपब्लिक मिलिट्री जैकेट पहनी हुई थी। वो एक ऐसी जगह पर था जहाँ बहुत ज़्यादा कीचड़ और वॉकर्स मौजूद थे। रिक बहुत दूर मौजूद एक सिटी को ध्यान से देखता है। तभी एक हेलीकॉप्टर रिक के ऊपर पहुँच जाता है। उस हेलीकॉप्टर में आने वाली आवाज़ रिक को सरेंडर करने के लिए कहती है। रिक अपने बैग को एक बोट की ओर उछाल देता है और अपने दोनों हाथ ऊपर करके हेलीकॉप्टर की ओर देखने लग जाता है। रिक अपने बैग को उस बोट के अंदर डालता है, जिस बोट को मिशॉन ने देखा था और उसे उसका बैकपैक मिल गया था, जिसके अंदर से उसे बूट और उसका मोबाइल मिला था। रिक की स्थिति को देखकर ऐसा पता चलता है कि रिक सीआरएम से भाग रहा था, क्योंकि रिक हेलीकॉप्टर को देखकर बहुत ज़्यादा घबरा गया था और वो बहुत ही बुरी स्थिति में था।